आज मैं बेबी के लिए फीड करने के लिए उसे मेडिसिन वगरा फर्स्ट क्राई के शोरूम पे गया था आज यहीं खुला है फाइव फेज में नया अभी दावत के बिल्कुल साथ खुला है यह इसके ओपर लिखा तो है जीरो प्लस मंस लेकिन वो भी बोल रहा था अपना शॉप वाला के यह जीरो प्लस के लिए तो बड़े बच्चों के लिए यह फाइव मंस प्लस के लिए यह नहीं चलेगा लेकिन मुझे लग रहा है कि इसके आगे जो निपल है वो हो सकता है यूज सिक्स मंत और आगे के बच्चों के लिए भी तो मैं काफी देर से अपनी मैडिसिन ले रही थी तो मुझे चाहिए था कि वो आगे निपल हो उसके जिसको वो सक करती है और अपने मैडिसिन लेती है ब्राउज करते हुए मुझे यह वाला मिला फीडर पैसिफायर मैडिसिन फीडर बेबी हग की तरफ से यह और यह सिलीकॉन का है कलर इसमें लिखे वाइट पिंक और ब्लू मिल जाते हैं तो इसको अभी खोल के देखूंगा वैं ऐसे यूज करना इसका जो स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल सिरिंज के जैसा है अब इसकी कैपैस्टी बगारा भी इस पर लिख हुई होगी आगे इसके मेरिंग के लिए है यह वाला जो आगे लगा हुआ है इसको रिमूव करने से यह ऐसे तीन पार्टस में डिवाइड हो गया यह तो इसका मेरिंग वाला है और आगे इसके निपल है और पीछे सिरिंज टाइप है तो अभी मैं इसको ट्राइ करके देखूंगा बेबी को फीड देते समय फिर मैं बदाऊंगा उको कैसे फीड ले रही है तो इसकी basic functioning है इसको remove करके सारे parts आगे से इसको syringe की तरह दबाई को fill up करना है उसके बाद जो दूसरे parts है उनको आगे लगाके निपल को फिर बेबी को फीड करना है इस product से मैंने देखे देखा है medicine बेबी को बहुत अच्छे से फीड ली उसने बेबी ने तो newborns के लिए भी ठीक है यह और बड़े बच्चों के लिए जैसे six months और eight months अभी के लिए मुझे तो लगता है यह medicine देने के लिए ठीक है